बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं नाइन्थ क्लास के Mathematics का चैप्टर नंबर 10, और Chapter 10 में जो टॉपिक है वो है congruent triangles. तो स्टूडेंट्स, अगर आपने थ्योरम को समझना है और आसानी से इसको समझ कर करना है तो फिर आपको यहाँ आज की वीडियो से आगे जो जितनी भी वीडियोस आ रही हैं वो देखनी पड़ेंगी। अगर आप जो है तीसरी वीडियो या थ्योरम 3 या 4 या किसी भी और थ्योरम पे चले जाते हैं और आपको आज की जो वीडियो है उसको नहीं देखते या आप पिछली वीडियोस को नहीं देखेंगे तो फिर आप थ्योरम जो है वो एटलीस्ट नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये कंसेप्ट ऐसा है कि आप इसको शुरू से लेके चलेंगे तो तब ही पॉसिबल है कि आप जो है आ, किसी भी थ्योरम को आप आसानी से उसको प्रूव कर सकते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले ये देखते हैं कि ये कंग्रुएंट जो है वो ये क्या होता है, करस्पॉन्डेंस क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर दो ट्राइंगल दी हुई हैं, ए बी सी और दूसरी है डी ई एफ। अब इसमें जो करस्पॉन्डेंस होती है वो क्या चीज़ होती है। देखिए, करस्पॉन्डेंस को हम अपनी ज़बान में अगर ये बात करें तो इसको कहते हैं मुनासिबत, कि इसकी किसके साथ मुनासिबत है। तो ए बी को आप देखें कि ये जो ट्राइंगल ए बी सी है, डी ई एफ ट्राइंगल में किस लाइन के साथ इसकी मुनासिबत है। तो आप देखें कि ए बी जो है that is corresponds to D E, similarly A C जो है वो करस्पॉन्ड्स कर रही है डी एफ को, और इसी तरह बी सी जो है वो करस्पॉन्ड्स कर रही है ई एफ को। मैंने यहाँ पर उसकी डेफिनेशन भी लिख दी है, the word correspondence refers to the similarity between the two things such as two shapes और टू एंगल्स। सबसे पहले हम लाइंस की बात करते हैं। तो मैंने आपको जैसे ये बात बता दी कि ये ए बी जो है किसके साथ करस्पॉन्ड्स कर रही है, तो जो करस्पॉन्डेंस वन टू वन करस्पॉन्डेंस का जो सिंबल होता है वो यहाँ पर ये दिया हुआ है, और यहाँ पर जैसे ये सिंबल है तो यहाँ आप इस जगह पर आकर देख सकते हैं कि इस ट्राइंगल में ए बी जो है that corresponds to D E, और इसी तरह से जो यहाँ पर बी सी है इसमें B C corresponds to E F, इसी तरह से C A corresponds to F D यहाँ पर। तो अब ये तीनों जो साइड्स हैं वो इस ट्राइंगल की इस ट्राइंगल के साथ उनकी करस्पॉन्डेंस आ रही है। फर्दर अब हमने देखना है कि जो एंगल हैं उन वो कौन सा एंगल किसके करस्पॉन्डेंस आ रहा है, किस एंगल की इस, अ, जो ए बी सी ट्राइंगल है इसमें कौन से एंगल की डी ई एफ ट्राइंगल में कौन से ट्राइंगल के, अ, सॉरी, कौन से एंगल के साथ मुनासिबत है। तो यहाँ जो एंगल ए है that corresponds to angle D, यहाँ पर एंगल बी जो है वो corresponds to angle E, और इसी तरह से angle C corresponds to angle F। तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आपको ये सबसे पहले ये देखना है कि जो, उम, करस्पॉन्डेंस है वो क्या चीज होती है। इसके बाद अब हम आते हैं congruent. The word congruent refers to the exact shape and size of the two objects. के साइज और शेप्स अगर 100% सेम हों दो ऑब्जेक्ट्स के तो हम कहते हैं बोथ ऑब्जेक्ट्स आर कंग्रुएंट। आप यहाँ पर देखें कि ये जो दो, अ, ट्राइंगल्स हैं आपस में, इनमें से जो है जो मेजरमेंट ए बी की है उतनी ही मेजरमेंट डी ई की होगी, जितनी मेजरमेंट ए सी की है उतनी मेजरमेंट डी एफ की होगी, और जितनी मेजरमेंट बी सी की होगी उतनी मेजरमेंट ई एफ की होगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि all three sides of this triangle is the equal to the all three sides of this triangle, यानी कि हर एक उसके करस्पॉन्डेंस जो, अ, जो लाइन है वो उसके कंग्रुएंट अगर है। और फर्दर अगर इसका जो एंगल है, इस पहली जो ट्राइंगल है इस ट्राइंगल का दूसरी ट्राइंगल के, अ, जो एंगल्स हैं उसके कंग्रुएंट अगर हो जाते हैं तो हम ये कहते हैं कि angle A B C is congruent to angle D E F. तो ये एक जो है रूल डेवलप हो गया कि if all three sides are congruent to the, uh, three sides of the other react, uh, mm, triangle and all three angles of, uh, one triangle is, uh, similar to the, uh, other triangle, then those triangles are said to be the congruent. तो ये एक असूल डेवलप हो गया, ये आपने याद रखना है। तो आप यहाँ पर इसमें नोट में आ जाते हैं, देखें these triangles are congruent with respect to the above mentioned choice of the one to one correspondence. ये वन टू वन correspondence के मुताबिक जो है ये हम कहते हैं कि ये जो हैं triangles are congruent. Next, uh, जो है if this triangle A B C is congruent to the A B C, तो इसका मतलब यानी कि सेम वही जो, uh, ट्राइंगल होती है वो अपने साथ ही कंग्रुएंट कहलाती है। फर्दर, अ, जो है यहाँ पर अगर triangle A B C triangle D E F के कंग्रुएंट है तो हम ये भी कह सकते हैं कि ट्राइंगल डी ई एफ जो है वो कंग्रुएंट है ए बी सी के। तो इसका ये आपस में इंटरचेंजेबली, अ, हम कंग्रुएंसी को जो है वो कह सकते हैं और लिख सकते हैं। आप यहाँ पर देखें कि ये जो ट्राइंगल ए बी सी है this is congruent to the triangle D E F. Further this triangle A B C is congruent to the, uh, triangle P Q R.
तो then we can say that the triangle DEF is congruent to PQR। यानी कि अगर ये इसके बराबर है और ये इसके भी बराबर है तो इसका मतलब है ये इसके बराबर है। वही चीज लिखी है कि if triangle ABC is congruent to DEF and if a triangle ABC is congruent to PQR, then we can say that A DEF is congruent to PQR। तो हम ये कह सकते हैं। तो ये इस तरह से इन्होंने मेंशन किया है। तो ये जो जनरल बात में हम ये कहते हैं कि सपोज जैसे हम ये, अ, जनरल लाइफ में हम ये कहते हैं या Mathematics में कहते हैं कि if A is equal to B और फिर कहते हैं A is equal to C, तो देन जो है ये B is equal to C। तो ये बिल्कुल वही कंसेप्ट है यहाँ पर। इसके बाद है एक, उसने यहाँ पोस्टुलेट्स जो है वो डेवलप किया है। तो वो कहता है if any correspondence of the two triangle, if two sides and their included angle of the, uh, one triangle are congruent to the corresponding two sides and their included angle of the other, then the triangles are congruent. तो ये क्या कह रहा है? ये बेसिकली ये कह रहा है कि अगर आपके पास दो ट्राइंगल हैं, इन दो ट्राइंगल्स में से अगर कोई सी दो साइड्स और उनका इंक्लूडेड एंगल, जैसे यहाँ पर दो साइड हैं ए बी और ए सी, और इसका इंक्लूडेड एंगल इन दो के दरमियान होना चाहिए, किसी और तरफ नहीं होना चाहिए। ये इसका इंक्लूडेड एंगल नहीं होगा, ये वाला नहीं हो सकता, इसका इंक्लूडेड एंगल यही हो सकता है। तो अगर ए बी और ए सी का इंक्लूडेड एंगल दूसरी ट्राइंगल के जो, अ, ये दो साइड्स हैं डी ई और, अ, डी एफ और उसका इंक्लूडेड एंगल डी है, तो वो कहते हैं इनके अगर कंग्रुएंट होगा तो then you can say that the this triangle is congruent to the this triangle. तो आप यहां पर देखें if A B is congruent to D E और angle A congruent to angle D और A C congruent to D F, then the triangle A B C is congruent to the, uh, triangle D E F. तो ये है साइड एंगल साइड पोस्टुलेट्स जो कमिंग थ्योरम्स में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होगा। तो आपको यहां पर याद रखना चाहिए कि if two sides of one two side included angle of one triangle is similar to the two side and included angle of the other triangle, then both triangles will be congruent. तो ये साइड एंगल साइड पोस्टुलेट हुआ। और याद करने के लिए देखें दो साइडें हैं और उनके दरमियान में एंगल होता है, तो इसलिए कहता कहा है साइड फिर एंगल फिर साइड। ये देखें साइड फिर एंगल और फिर साइड, तो साइड एंगल साइड पोस्टुलेट कहते हैं। तो ये आप जब याद रख लेंगे, ये जब आपको समझ आ जाएगा तो इसके बाद कमिंग जो थ्योरम्स होंगे वो आपको अंडरस्टैंडेबल होंगे और आप आसानी से उनको समझ सकते हैं। तो आप थ्योरम 1 की वीडियो को अंडरस्टैंड करने के लिए हमारी नेक्स्ट वीडियो को कंसल्ट कर लें।